दोस्तों, अक्सर लोग प्यार मोहब्बत में धोखे खाते हैं, आपने देखा होगा, कई बार तो मर्डर भी हो जाता है। लेकिन आज की जो घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से घटना को अंजाम तो दिया ही गया है, लेकिन ये घटना कहीं ना कहीं इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना प्रतीत होती है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ कि एक delhi में घटना घटित हुई है, Shardha नाम की लड़की के साथ उसका मर्डर हो गया है। और मर्डर कोई और नहीं बल्कि वह जिस लड़के के साथ रह रही थी live in relationship में, उसने ही इस तरीके से उसकी हत्या की है कि इंसान जो है शर्मसार हो चुका है। मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ कि इसने मारने से पहले अपनी प्रेमिका को, आफ्ताब एक मुस्लिम है, लड़का है, और जो Shardha थी वह हिंदू थी, दोनों प्यार करते थे और कुछ दिनों से मनमुटाव था, रिश्ते में कड़वाहट थी। और उसके बाद ऐसा पुलिस के द्वारा बताया जा रहा है, और भी चीज़ें मैं आपको इसमें खुलासा करने वाला हूँ। इसमें हुआ क्या है कि आफ्ताब नाम का लड़का Shardha नाम की लड़की से प्रेम करता था, live in relationship में रहता था। live in relationship क्या होता है? शादी से पहले लड़का और लड़की एक, एक कमरे में रहते हैं, साथ रहते हैं, तो उसको live in relationship कहते हैं। इसके आगे हम बात करेंगे। मैटर यह है कि लड़का लड़की को मारने का प्लानिंग करता है। पहले प्लानिंग कैसे करता है, उसने गूगल पे सर्च किया कि जो खून के धब्बे होंगे उसको मिटाया कैसे जाएगा, और उसने ये भी सर्च किया था कि अमेरिकी मूवी को, एक ड्रामा मूवी है, उसको उसने देखा था, जिसमें उसको आइडिया मिला था कि किस तरीके से मारना है। इसके अलावे उसने मारने के बाद आड़ी से लगभग 35 टुकड़े Shardha के बॉडी को कर दिया था। मारने के बाद फिर फ्रीज 300 लीटर का घर लेके आया और उसी में सारे बॉडी पार्ट को रख दिया ताकि सड़े ना। और आपको जानकर हैरानी होगी कि उस टुकड़े को ठिकाने लगाने के लिए उस आफ्ताब ने 18 दिनों तक लगातार रात के 2 बजे उस बॉडी के टुकड़े को ले जा कर के, कभी 2-4 ऐसे ले जाया जाता, ले, ले जाता होगा, वैसे कर कर के वह 18 दिनों में ठिकाना लगा दी। और पुलिस बता रही है कि ये घटना मई की है, यानी कि आज से 6 महीने पहले की, यानी कि 6 महीने तक वह भनक तक नहीं लगने दिया कि Shardha नाम की लड़की ज़िंदा है या नहीं है। और पुलिस तो ये भी बता रही है कि Shardha का जो फेसबुक इंस्टाग्राम अकाउंट था वो उस पे उससे हमेशा फ़ोटो या जो भी है वो कंटेंट डालता रहता था ताकि उसके दोस्त को या उसके जो रिश्तेदार हैं Shardha के, उसको शक न हो। खैर सच को आज क्या हो तो सामने आना ही था और आ ही गया है। अब पुलिस बता रही है कि मई की घटना है, लेकिन उसका जो दोस्त है, Shardha का कोई दोस्त है, वो बता रहा है कि नहीं, ये घटना जुलाई में घटित हुई है, इसलिए कि जुलाई में Shardha से उसकी बात हुई थी, तब वह काफ़ी डरी थी और बता रही थी कि आफ्ताब मुझे मार डालेगा, इस तरीके से बात हुई थी। उसके बाद आपको बता दें कि ये लड़की mumbai की है, mumbai की थी और mumbai में मलाड की रहने वाली थी। उसके परिवार वहीं रहते थे। माता-पिता को जब उसके प्यार के बारे में पता चला तो वह इस, इसके खिलाफ थी। वह नहीं चाहती थी कि वह एक दूसरे से प्यार करे, क्योंकि हो सकता है कि मुस्लिम था तो परिवार वालों को कहीं ना कहीं विरोध तो करना ही था। खैर लड़की नहीं मानी। लड़की के पिता ने ये बात बताई है मीडिया में कि उसको समझाए समझाए थे लेकिन वह नहीं समझी और ये बोल रही थी कि मैं 25 साल की हो गई हूँ और अपनी ज़िंदगी का फैसला मैं कर सकती हूँ। और काफ़ी विरोध होने के बाद फिर वह लड़की जो है वहाँ से भाग गई, जिसका सदमा जो है उसके माँ को लग गया और छः महीने के बाद ही उसकी माँ चल बसी दुनिया छोड़ करके। दोस्तों कहते हैं ना कि माता पिता का हाय कहीं ना कहीं औलादों को लग जाता है। माँ चल बसी और उसके बाद छः महीने के बाद इसके साथ इस तरीके का Shardha का हत्या कर दिया गया। आ, पुलिस जो है वह छानबीन में लगी हुई है। आ, अभी जब हम आपको ख़बर दे रहे हैं तो अभी हमको जानकारी लगा है कि आ, मारने के बाद Shardha अपने Shardha को मारने के बाद आफ्ताब अपने रूम पर एक लड़की को लाया था। तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि इस मर्डर में लड़की जो नई लड़की आई थी वो भी शामिल रही हो, या हो सकता है कि ये सारा मामला भी जो मामला जो है वह लड़की को लेकर ही हो, नई लड़की को लेकर के हो। और जब पुलिस ने छानबीन की और जानकारी जुटाई तो पता चला कि Shardha चाहती थी शादी करना आफ्ताब से, जिसका जिक्र उसने जब की तो ये बात आफ्ताब को अच्छा नहीं लगा, ख़राब लगा और इसी के लिए वो नहीं चाहता था कि शादी हो। और इसीलिए ऐसा बताया जा रहा है कि आफ्ताब ने Shardha का मर्डर कर दिया, उसको ठिकाने लगा दिया।
दोस्तों, प्यार में अक्सर इस तरीके की घटनाएं देखने को मिलती है। कभी मर्डर कर दिया जाता है और इस तरीके से घिनौनी हरकतें, कभी लड़कियों को जला दिया जाता है, कभी मार दिया जाता है। आ, हमारे बिहार की बात करें तो जला दिया जाता है, साथ ही साथ जहर दे दिया जाता है, फांसी पे लटका दिया जाता है, फांसी पे। इस इस तरह की घटनाएं अक्सर सुनने को देखने को मिलती रहती है। और इसका सबसे बड़ा कारण है कि हम बड़े बुज़ुर्गों की बात नहीं मानते हैं, बड़े लोगों की जो कहते हैं, जिसका ज़िंदगी जीने का एक्सपीरियंस होता है, वो लोग लोगों की बात नहीं मानते हैं और प्यार मोहब्बत में पड़ कर के अपनी ज़िंदगी को हम तबाह कर लेते हैं। तो इस तरीके से न करें। हम नए युवाओं से हम यही कहना चाहेंगे, मेरी विनती रहेगी, सोच के समझ करके अपने करियर बना करके सब करें। उनके पिता ने, जो Shardha के पिताजी हैं, उन्होंने एक बात बोली है कि अगर वो लड़की, हमारी लड़की हमारी बात मान गई होती तो आज ज़िंदा होती। मैं इसलिए बोल रहा हूँ और ये बात हकीकत है। अगर वो लड़की मान जाती, लिविंग रिलेशनशिप में लड़के के साथ नहीं जाती। दूसरा एंगल ये भी बताया जा रहा है, लव जिहाद तो आना ही है, क्योंकि एक लड़का एक लड़की और हिंदू मुस्लिम की बातें हैं, तो लव जिहाद का भी एंगल आ रहा है सामने। मैं ये भी बता दिया हूँ, न्यूज़ में आ रहा है। खैर, ये मामला जो है वह अब लगता है कि सीबीआई के अंडर आ जाएगा, क्योंकि ये मामला बहुत ही विचित्र है और इसमें जिस तरीके से शातिराना अंदाज में मारा गया है, आफ्ताब ने बहुत शातिराना अंदाज में अमेरिकी सीरियल देख करके, एक ड्रामा सीरियल है वो देख करके और वह प्रभावित होकर के और इस तरीके से बताइए कि फ्रिज ला करके उसके बॉडी पार्ट को आरी से 35 टुकड़े में काट करके और फिर वह ठिकाने लगाता रहा 18 दिनों तक। रात के 2 बजे गाड़ी में ले जा करके और उसको ठिकाना लगा दिया। अब पुलिस छानबीन कर रही है और उस जो बॉडी के टुकड़े हैं उसको जुटाने में लगी हुई है, छानबीन कर रही है। आगे देखते हैं, अगला अपडेट हम आपको देते रहेंगे।